हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे ये जो घर बन रहा है इसको बनाने में कितना खर्च हुआ है, कितना स्क्वायर फीट में बना हुआ है। तो चलिए देखते हैं। और इसका लंबाई चौड़ाई देखा जाए तो सामने से 35 फीट चौड़ाई है और इधर साइड से 40 फीट लंबाई है, यानी 1400 स्क्वायर फीट है, लगभग 155 गज। इधर आप लोग देख सकते हैं ये पोर्टिको है और इसका साइज देखा जाए तो आठ फीट बाई बारह फीट का है। और अंदर चलते हैं, ये है मेन दरवाज़ा और इसका साइज देखा जाए तो पाँच फीट चौड़ाई है और इसका हाइट सात फीट है। ये खिड़की दिया हुआ है जो कि पाँच फीट बाई चार फीट का। इधर एक किचन का खिड़की है जो कि साढ़े तीन फीट बाई चार फीट का। और इधर ये बेडरूम का खिड़की है सामने से, ये चार फीट बाई चार फीट का। और अंदर चलते हैं तो आप लोग देख सकते हैं ये है वेटिंग रूम और इसका साइज छः फीट चौड़ाई है और बारह फीट लंबाई है। तो ये हो गया वेटिंग रूम। और आगे बढ़ते हैं तो इस दरवाजे का साइज साढ़े तीन फीट है और इसका हाइट सात फीट है। एक खिड़की दिया हुआ है जो कि चार फीट बाई चार फीट का है। और आगे बढ़ते हैं तो आप लोग देख सकते हैं ये है हॉल। और हॉल का साइज देखा जाए तो बीस फीट लंबाई है और बारह फीट चौड़ाई है। और एक खिड़की दिया हुआ है जो कि चार फीट बाई चार फीट का। और राइट साइड में एक बेडरूम है, तो देख लेते हैं बेडरूम का क्या साइज रखे हुए हैं। इसका दरवाज़ा साढ़े तीन फीट चौड़ाई है और हाइट सात फीट है। और अंदर चलते हैं तो आप लोग देख सकते हैं ये बेडरूम है। दो खिड़की दिया हुआ है जो कि साढ़े तीन फीट बाई चार फीट का है। एक छज्जा दिया हुआ है और ऊपर दो वेंटिलेशन दिया गया है। और बेडरूम का साइज देखा जाए तो तेरह फीट लंबाई है और बारह फीट चौड़ाई है, यानी बारह फीट बाई तेरह फीट का ये बेडरूम है। आप लोग देख सकते हैं ये जो छज्जा दिया हुआ है ये अठारह इंची का है। तो ये हो गया पहला बेडरूम। अब आगे बढ़ते हैं तो आप लोग देख सकते हैं इधर राइट साइड में ही ये सीढ़ी है। और इधर सीढ़ी रूम का साइज देखा जाए तो सात फीट चौड़ाई है और तेरह फीट लंबाई है। सात फीट बाई तेरह फीट का ये सीढ़ी रूम है। और इधर पीछे से आने के लिए दरवाज़ा दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं, जो कि इसका हाइट छः फीट है। और इधर बाहर से इधर घुसने के लिए इधर दरवाज़ा दिया गया है सीढ़ी के नीचे। और आप लोग देख सकते हैं ये जो टाई बीम है और घर के अंदर का टाई बीम एक ही लेवल पर है, फिर भी यहाँ छः फीट का दरवाज़ा मिल रहा है क्योंकि यहाँ जगह है, इसका लैंडिंग इधर बाहर है, इसीलिए अंदर अंदर तेरह फीट है तो आराम से बन जाता है। छः फीट का दरवाज़ा इधर मिल जा रहा है। अगर कभी भी आप लोग घर बनवाते हैं तो उधर जगह नहीं मिलेगा, अंदर में कम जगह रहेगा, तो ई वाला टाई बीम को आप नीचे कर सकते हैं इधर से दरवाज़ा ऊंचा करने के लिए। यहाँ तो नहीं किया हुआ है, काहे कि यहाँ जगह है। अगर इधर से आते हैं तो ई वाला टाई बीम एक फीट नीचे भी रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं होगा, अगर आप लोग का घर का ज़मीन थोड़ा हाइट में है तो। तो इधर ये हो गया सीढ़ी रूम। और अगर इधर से अंदर घुसते हैं तो आप लोग देख सकते हैं इधर ऊपर जाने के लिए और इधर ये हॉल आ गया और इधर ये सीढ़ी रूम हो गया। और आगे बढ़ते हैं तो आप लोग देख सकते हैं इधर ये टॉयलेट बाथरूम है। और टॉयलेट बाथरूम का दरवाज़ा तीन फीट चौड़ाई है, सात फीट हाइट है। और आगे बढ़ते हैं तो आप लोग देख सकते हैं ये इसमें दो वेंटिलेशन दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं। और टॉयलेट बाथरूम का साइज़ की बात करें तो पाँच फीट चौड़ाई है और नौ फीट लंबाई है, यानी नौ फीट बाई पाँच फीट का ये टॉयलेट बाथरूम हो गया। और इधर आगे बढ़ते हैं तो आप लोग देख सकते हैं ये बेडरूम है। बेडरूम का दरवाज़ा साढ़े तीन फीट चौड़ाई है और हाइट सात फीट है। और अंदर चलते हैं तो आप लोग देख सकते हैं ये बेडरूम है। और बेडरूम में दो खिड़की दिया हुआ है, साढ़े तीन फीट बाई चार फीट का है। ऊपर वेंटिलेशन दिया गया है दोनों खिड़की के ऊपर और इधर अंदर से एक छज्जा दिया हुआ है। और बेडरूम का साइज़ की बात करें तो बारह फीट चौड़ाई है और तेरह फीट लंबाई है, यानी बारह फीट बाई तेरह फीट का ये दूसरा बेडरूम है। आप लोग देख सकते हैं कुछ इस टाइप का है। अंदर से एक छज्जा दिया हुआ है और दो खिड़की है। आगे चलते हैं तो आप लोग देख सकते हैं इधर ये हॉल आ गया और ये इधर तीसरा बेडरूम है। अब तीसरा बेडरूम को देख लेते हैं। और इसका दरवाज़ा साढ़े तीन फीट चौड़ाई रखे हैं और हाइट सात फीट पर ही है। काहे कि लिंटन है तो सबका तो एक ही हाइट रहेगा। और अंदर घुसते हैं तो आप लोग देख सकते हैं ये बेडरूम है। अंदर से ही अटैच टॉयलेट बाथरूम दिया गया है और इसमें दो खिड़की दिया हुआ है जो कि साढ़े तीन फीट बाई चार फीट का है दोनों खिड़की, और ऊपर एक एक वेंटिलेशन दिया गया है खिड़की को। और बेडरूम का साइज़ की बात करें तो चौदह फीट लंबाई है और बारह फीट चौड़ाई है। ये थोड़ा बड़ा साइज़ का बेडरूम है, बारह फीट बाई चौदह फीट का। अंदर से एक छज्जा दिया हुआ है जो कि डेढ़ फीट चौड़ाई है। और आगे बढ़ते हैं तो आप लोग देख सकते हैं इधर अंदर से ये अटैच टॉयलेट बाथरूम है। इसका दरवाज़ा अढ़ाई फीट रखे हुए हैं और ऊपर ये बॉक्स है, आप लोग देख सकते हैं। और अंदर चलते हैं तो आप लोग देख सकते हैं ये इधर टॉयलेट बाथरूम है। और यहाँ घुसते ही आप लोग देख सकते हैं यहाँ जो जगह है ये पाँच फीट बाई पाँच फीट का है, तो यहाँ वॉशिंग मशीन रख सकते हैं। और अंदर चलते हैं तो ये हो गया टॉयलेट बाथरूम। और इसका साइज़ देखा जाए तो पाँच फीट चौड़ाई है और सात फीट लंबाई है, यानी पाँच फीट बाई सात फीट का ये टॉयलेट बाथरूम है। तो ये हो गया टॉयलेट बाथरूम। अब इधर से निकलते हैं तो अब निकल के आप चलते हैं किचन में। ये किचन का दरवाज़ा साढ़े तीन फीट रखे हुए हैं और अंदर चलते हैं तो आप लोग देख सकते हैं ये है किचन। किचन में खिड़की दिया हुआ है जो कि साढ़े तीन फीट बाई तीन फीट का है। ऊपर एग्जॉस्ट फैन के लिए छेदा छोड़ा गया है और ऊपर एक वेंटिलेशन दिया गया है। उसके नीचे छज्जा ढाला गया है सात फीट पर। और नीचे देखा जाए तो इधर ये स्लैब है। और किचन का साइज़ देखा जाए तो आठ फीट चौड़ाई है और बारह फीट लंबाई है। आठ फीट बाई बारह फीट का ये किचन है। ये जो स्लैब ढाला हुआ है दो फीट चौड़ाई है और ऊपर का छज्जा ये डेढ़ फीट है।
आप लोग देख सकते हैं। तो ये हो गया किचन, ये है हॉल। इसका साइज़ 20 फीट लंबाई है और 12 फीट चौड़ाई है। तो आप लोग देख सकते हैं 1400 स्क्वायर फीट में कुछ इस टाइप का घर बन रहा है। एक बार ऊपर चल के देखते हैं कि ऊपर से कैसा दिख रहा है। तो छड़ दिया गया है कॉलम में, आप लोग देख सकते हैं ये बारह एम एम का है और दो पीस सोलह एम एम का दिया गया है, जो कि बीच में दिया गया है और सब कॉलम में बीच में दिया गया है। इसमें भी आप लोग देख सकते हैं सोलह एम एम का है, वो बीच में दिया गया है। और सीढ़ी में जो छड़ दिया गया है ये बारह एम एम का है। तो ऊपर से आप लोग देख सकते हैं कुछ इस टाइप का ये घर बन रहा है। इधर इसमें टोटल सत्रह कॉलम दिया गया है, दस इंची बाई पंद्रह इंची का कॉलम दिया गया है सब में। इधर ये पोर्टिको है, इधर ये वेटिंग रूम है, ये हॉल है, उधर वो किचन है, पीछे साइड और बेडरूम है, ये टॉयलेट बाथरूम है और इधर ये बेडरूम है। इसके बाद टॉयलेट बाथरूम, ये हो गया सीढ़ी और इधर ये बेडरूम। तो कुछ इस टाइप का ये बन रहा है। तो आप देखते हैं कि इस घर को बनाने में कितना खर्च हुआ है। ये 1400 स्क्वायर फीट में बन रहा है, लगभग 155 गज में। और डिसमिल में देखा जाए तो लगभग सवा तीन डिसमिल में घर बना हुआ है। और खर्च की बात करें तो इसमें आठ लाख रुपया तक इसमें खर्च हो चुका है, जितना कि काम हुआ है। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलिए मस्त रहिए, लाइफ एंजॉय कीजिए। और साइड से चलते हैं कि पीछे साइड कितना छूटा हुआ है। तो हम लोग अंदर से देख लिए हैं इस घर को, अब बाहर से देखते हैं, एक चक्कर घूमते हैं कि पीछे साइड कितना जगह छोड़े हुए हैं। तो आप लोग देख सकते हैं इधर राइट साइड में है, तो इधर लगभग छः फीट जगह छोड़ा हुआ है। इधर से ही अंदर जाने के लिए दरवाज़ा है, आप लोग देख सकते हैं ये सीढ़ी के नीचे, तो इधर से भी अंदर जा सकते हैं। और आगे बढ़ते हैं तो इधर खिड़की के ऊपर लगभग पंद्रह इंची का छज्जा दिया हुआ है और इधर छः फीट जगह छूटा हुआ है इस साइड में। और ये है पीछे साइड, इधर लगभग साढ़े तीन फीट जगह है और इधर जो छज्जा निकाला गया है ये भी पंद्रह इंची का है। तो ये है पीछे साइड, आप लोग देख सकते हैं। और पीछे साइड कुछ दिया हुआ नहीं है। और आगे इधर बढ़ते हैं तो इधर ये लेफ्ट साइड में हम लोग घूम गए हैं, तो इधर ये सेफ्टी टैंक दिया हुआ है बहुत लंबा। और इधर लगभग बारह फीट जगह है साइड में, तो आप लोग देख सकते हैं ये है सेफ्टी टैंक। तो कुछ इस टाइप का ये घर बन रहा है।